जिला सोलन में निजी स्कूल बहान लगतार दुरगटनाओं का शिकार हो रहे हैं, जिसका खामियाजा बच्चों के परिजनों को भी बुखतना पड़ रहा है, जिसका खामियाजा बच्चों के परिजनों को बुखतना पड़ रहा है, जिसका खामियाजा बच्चों के बेजना सुरक्षित नहीं रह गया है ज्यादा तर नीजी स्कूल बाहन नियमों की अवेलना कर बच्चों को स्कूल लेकर जा रहे हैं परिजन भी लापरवाही से बिना किसी पूश्टाच के बाहनों चालकों पर वरोजा कर अपने बच्चों को स्पर्ट कर देते हैं और को नीजी बाहनों से बेजने से पहले ये देखना भी आवश्यक है कि जो नियम सरकार द्वारा बनाए गए हैं नीजी बाहन चालक उसका अनुसर्ण कर रहे हैं या नहीं अधिक जानकारी देते हुए आर्टिय सोलन सुरेश श्रिंगा ने कहा कि सोलन में जादतर बच्चो को स्कूल ले जाने बाले बाहन नियमों की अभेलना कर रहे हैं एक तरफ चहां पर पुराने बाहनों को उपयोग में ला रहे हैं वहीं बे नियमों से जादा बच्चों को बाहनों में ठूस ठूस कर स्कूल में ले जा रहे हैं जिसके चलते विभाग उनके खिलाफ सत करने जा रहा है उन्होंने कहा कि उनकी सबसे बड़ी प्रात्मिकता बच्चों की सुरक्षा है जिसमें बे किसी भी तरह से कोता ही बड़ाश करने बाले नहीं है उन्होंने बच्चों के परिजनों से भी आग्रे किया है कि बे भी बच्चों की सुरक्षा को लेकर जागरुक इन पर पहले भी कारवाई हुई है और आने वाले टाइम में भी कारवाई होगी और अभी जो एक unfortunate सी बात कुछ दो-ती दिन पहले बनलगी में गटी थी गाड ग्रेस जो है वो कोई ऐसी बड़ी दुरगटना नहीं हुए और सबी बच्चे जो है उसमें सुरक्षित है इस तरह की बाते द्यान में आती भी है नोटीस में लोग भी ले आते हैं और हम एक्शन भी करते हैं लेकिन बावजूद इसके भी कुछ गाडियां चल रही है ऐसा हमारे ध्यान में आया है आने वाले समय में इन पर कड़ी कारवाई की जाएगी और जो भी ऐसी गाडियां जो ओवर लोडिंग करती है और अवय तरीके से चल रही है या नॉम्स को पूरा नहीं करती है तो उन पर बुरी सकत कारवाई की जाएगी और मैं आपके चैनल के माद्यम से ये भी कहना चाहूँगा सभी अभी बावकों से कि ऐसी जो गाडियां है इन में अपने बच्चो को जो है वो ना भीजे स्कूल और मैं स्कूल परशासन से भी गुजारिश करूंगा कि इस तरह की जो गाडियां है अगर कोई चल रही है उनके ध्यान में तो हमें इसके बारे में जानकारी दें और बाकी हम जो एसमेस में पर चेकिंग करेंगे और आने वाले समें में आप पूरे नहीं कर रहे है जो पार फिट नहीं है जिनके पर नहीं है और जिनके पास ड्राइवर्स और वैलिड लाइसेंस नहीं है ओवर लोडिंग कर रही है तो जो भी अवैद तरीके से दंदा चल रहा है इस पर वो बिलकुल कारवाई की जाएगी आने वाले टाइम में उ जो है वो सरकार ने दिशा निदेश दिये हैं स्कूलों को कि जो बच्चों की लिस्ट है वो साथ हो उसमें अटेंडेंट हो जो ड्राइवर है उसके पर वैलिड लाइसेंस हो गारी हरत तरह से पास हो तो यह सारी चीज़े जो है वो पहले से स्कूलों को बताई गई है कही अगर स्कूलों की तरफ से भी किसी तरह की कोथाई की जाती है तो हम स्कूलों को भी बता देना चाते हैं कि उनके खिलाब भी कारवाई की जा सकती है.